Hello everyone, welcome to GK by Gurjit ma'am YouTube channel. So guys, आज हरियाणा के लिए CET की फर्स्ट क्लास रहेगी और ये class specially female supervisor, staff nurse, MPHW and other competitive exam के लिए बेनिफिशियल होने वाली है। जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं उतने ही इंपॉर्टेंट होती है एक्सप्लेनेशन। तो आप एक्सप्लेनेशन को साथ साथ नोट करते जाइएगा और कोशिश कीजिएगा कि वीडियो को एंड तक देखें। सो फर्स्ट क्वेश्चन is, Bharat में आंगनवाड़ी की शुरुआत कब हुई थी? भारत में आंगनवाड़ी की शुरुआत हुई थी 20 अक्टूबर 1975 को आंगनवाड़ी की शुरुआत हुई थी। और किस लिए की गई थी? बच्चों को भूख व कुपोषण से बचाने के लिए और 3 से 5 साल के बच्चों को स्कूल से पूर्व की शिक्षा देने के लिए। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन is, महिला एवं बाल विकास विभाग की स्थापना कब हुई थी? तो 1985 में महिला एवं बाल विकास विभाग की स्थापना हुई थी। डेट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो आपने अच्छे से याद रखनी है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन is, महिला एवं बाल विकास विभाग को मंत्रालय कब बनाया गया था? 30 जनवरी 2006 को महिला एवं बाल विकास विभाग, विभाग पहले ये विभाग था, उसके बाद 30 जनवरी 2006 को इसे मंत्रालय बनाया गया। और अगर क्वेश्चन आए इसका हेड ऑफिस कहाँ पर है, तो नई दिल्ली में इसका हेड ऑफिस है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन is, केंद्र में महिला एवं बाल विकास मंत्री कौन है? तो श्रीमती स्मृति जुबिन ईरानी केंद्र में महिला एवं बाल विकास मंत्री है। और अगर इनके बारे में क्वेश्चन आए कि ये कहाँ से सांसद है, तो ये अमेठी सीट से सांसद है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन is, केंद्र में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय में राज्य मंत्री कौन है? तो देवाश्री चौधरी, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, देवाश्री चौधरी हैं। और अगर इनके बारे में क्वेश्चन पूछा जाए कि ये कहाँ से सांसद है, तो ये वेस्ट बंगाल की रायगंज सीट से सांसद है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन is, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के सचिव कौन है? तो श्री राम मोहन मिश्र महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के सचिव है, यानी कि सेक्रेटरी हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन is, Haryana में महिला एवं बाल विकास विभाग की मंत्री कौन है? तो श्रीमती कमलेश ढांडा हरियाणा में महिला एवं बाल विकास विभाग की मंत्री है और हरियाणा के कैबिनेट में एकमात्र महिला मंत्री है। और ये कहाँ से विधायक है? ये कलायत से यानी कैथल से विधायक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन is, Haryana में महिला एवं बाल विकास विभाग की स्थापना कब की गई? तो हरियाणा में 10 फरवरी 1992 को महिला एवं बाल विकास विभाग की स्थापना की गई और इसका हेड ऑफिस कहाँ पर है? पंचकुला में इसका हेड ऑफिस है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन is, Haryana में महिला आयोग की अध्यक्ष कौन बनी? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। रेणु भाटिया हरियाणा में महिला आयोग की अध्यक्ष बनी।
और ये फरीदाबाद से है और तीन वर्ष के लिए इनकी इस पद पर नियुक्ति की गई। And next question is Haryana महिला आयोग के वाइस चेयरपर्सन कौन है? तो प्रीति भारद्वाज हरियाणा में महिला आयोग की वाइस चेयरपर्सन है। एंड नेक्स्ट इज़ राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष कौन है? रेखा शर्मा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा रेखा शर्मा जी के बारे में। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन is Bharat में राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना कब हुई? तो भारत में जनवरी 1992 को राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना हुई थी। और अगर हम बात करते हैं ये किस लिए की गई थी महिला आयोग की स्थापना? महिलाओं के लिए संवैधानिक और कानूनी सुरक्षा की समीक्षा करने के लिए भारत में राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना की गई। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज घरेलू हिंसा संरक्षण अधिनियम कब बना? यानी कि protection of women from domestic violence act कब बना? ये 2005 में बना था। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज घरेलू हिंसा संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ? देखो जो अधिनियम है, एक्ट है, यानी कि उनकी बनने की डेट अलग होती है और उनके लागू होने की डेट अलग होती है, तो आपने दोनों अच्छे से याद रखना है। तो ये कब लागू हुआ था? 26 अक्टूबर 2006 को लागू हुआ था और बना कब था? 2005 में। और किस लिए महिलाओं की सुरक्षा, घरेलू रिश्तों में महिलाओं को हिंसा से बचाने के उद्देश्य से संसद द्वारा ये अधिनियम बनाया गया। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज बाल विवाह निषेध अधिनियम कब बना? देखो वैसे तो बाल विवाह जो अधिनियम था वो 1929 में यानी कि ब्रिटिश काल में बना था, बट 1929 के अधिनियम में संशोधन किया गया था कब? 2006 में। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 कब लागू हुआ? 2006 में बना था ये, यानी कि संशोधन करके 1929 के अधिनियम में। उसके बाद लागू कब हुआ था? तो ये फर्स्ट नवंबर 2007 को लागू हुआ था। और इस अधिनियम के तहत जो लड़के हैं उनकी एज मैरिज के लिए 21 ईयर की थी और लड़कियों के लिए 18 years. And next question is बाल विवाह निषेध विधेयक 2006 जो और 2021 के तहत केंद्र सरकार ने लड़कियों की शादी की न्यूनतम आयु बढ़ाकर कितनी की है? ये भी रिसेंटली ही ये जो अधिनियम है वो चेंज हुआ है। तो अब लड़कियों की जो मैरिज की एज है वो 18 ईयर्स से बढ़ाकर कितनी कर दी है? 21 ईयर्स, यानी कि 21 साल कर दी है। एंड नेक्स्ट इज ICDS यानी कि इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम, एकीकृत बाल विकास योजना की स्थापना कब की गई? 2 अक्टूबर 1975 को की गई। और इसमें 3 से 6 साल के बच्चों व माताओं को कुपोषण से बचाना इस स्कीम का उद्देश्य रहेगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज एकीकृत बाल विकास योजना के उपनाम क्या है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। तो इसके जो उपनाम है वो क्या दिया गया है इनको? आंगन आश्रय बोलते हैं और इसके अलावा पूर्व प्राथमिक विद्यालय भी इनको बोला जाता है एंड गैर औपचारिक शिक्षा का केंद्र भी बोला जाता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ बाल विकास योजना अधिकारी यानी कि C D P O child development project officer कैसा अधिकारी होता है? तो ये सरकारी अधिकारी या फिर राजपत्रित अधिकारी से बोला जाता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ देश की प्रथम आधुनिक आंगनवाड़ी कहाँ पर बनाएगी? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। हरियाणा के सोनीपत में बनाएगी और सोनीपत के कौन सा गांव है? हसनपुर गांव है। और अगर हम बात करते हैं इसका उद्घाटन किसने किया था? श्रीमती मेनका गांधी ने इसका उद्घाटन किया था और कब किया था? 21 जून 21 जून 2015 को इसका उद्घाटन किया था। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ आधुनिक आंगनवाड़ी को पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा क्या नाम दिया गया? तो इसे क्या नाम दिया गया? नंद घर। अब जो आधुनिक आंगनवाड़ी है उसे किस नाम से जाना जाएगा? नंद घर के नाम से। यहाँ से दो तीन क्वेश्चन और काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। और किस कंपनी की हेल्प से इसे बनाया गया? निजी कंपनी वेदांता की हेल्प से। भारत में लगभग 4000 नंद घर खोलने की स्कीम है और हरियाणा के अलावा बिहार, राजस्थान, यूपी और कर्नाटक में नंद घर खोले जाएंगे। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ छः वर्ष तक के बच्चों को कितनी कैलोरी दी जाती है आंगनवाड़ी में? तो कितनी कैलोरी दी जाती है? 500 कैलोरी दी जाती है। और अगर क्वेश्चन आए कि कुपोषित बच्चों को कितनी कैलोरी दी जाती है तो 600 यानी कि 600 कैलोरी दी जाती है। और महिलाओं को कितनी दी जाती है? 800 कैलोरी। नेक्स्ट इज़ भारत का इथोपिया किसे कहते हैं? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत का इथोपिया किसे कहते हैं? मध्य प्रदेश को कहते हैं, क्योंकि भारत में सबसे ज़्यादा कुपोषित बच्चे कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। जैसे विश्व में सबसे ज़्यादा कुपोषित बच्चे कहाँ पर है? अफ्रीका का एक स्थान है इथोपिया, वहाँ पर। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ महिला एवं किशोरी सम्मान योजना कब शुरू हुई थी? सो आंसर इज़ 5 अगस्त 2020 को ये योजना शुरू की गई थी। और इस योजना के तहत बीपीएल परिवार की 10 से 45 वर्ष तक की सभी महिलाओं को महीने में 6 सैनिटरी नैपकिन सरकार की तरफ से फ्री दिए जाएंगे। तो ये थी आज की CET की फर्स्ट क्लास जो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। And thank you, thanks for watching.